हेलो फ्रेंड्स, इस video में हम समझेंगे polysiphonia के Asexual और sexual reproduction के बारे में। अगर आपने पहला पार्ट polysiphonia का नहीं देखा है तो वो thallus structure पर मैंने बनाया हुआ है। ऊपर आई बटन पर और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस video का लिंक हुआ है, तो अगर आपने वो video नहीं देखा है तो वहां पर जाके आप उस video को देख सकते हैं। polysiphonia के reproduction में हम सबसे पहले ले रहे हैं कि कितने टाइप के उसमें थैलस अवेलेबल हैं। तीन टाइप के थैलस हैं अवेलेबल, तो हम उन तीनों थैलस को यहाँ पर सबसे पहले देख लेते हैं। सबसे पहला है Asexual थैलस, जिसको हम टेट्रास्पोरोफाइट भी कहते हैं। ये टेट्रास्पोरोफाइट एक डिप्लॉयड थैलस है और उन पे टेट्रास्पोरेंजिया मिलेंगे, उससे टेट्रास्पोर्स जनरेट होंगे और वो टेट्रास्पोर्स नॉन मोटाइल होंगे। टेट्रास्पोरोफाइट पर कोई भी सेक्स ऑर्गन्स नहीं मिलता है, यानी कि बेसिकली टेट्रास्पोरोफाइट जो थैलस है वो Asexual टाइप का है, उसमें भी कोई भी सेक्सुअल ऑर्गन नहीं मिलेगा, यानी कि उसमें sexual reproduction में इसका रोल नहीं है। अगला है gametophyte thallus. Gametophyte haploid thallus है और इस पर सेक्स ऑर्गन्स मिलते हैं। तो सेक्स ऑर्गन्स क्या होगा, polysiphonia ज़्यादातर स्पीसीज डायोशियस होती हैं। डायोशियस का मतलब होता है कि मेल और फीमेल जो होंगे वो अलग अलग होंगे, यानी कि मेल गैमेटोफाइट अलग मिलेगा और फीमेल गैमेटोफाइट अलग मिलेगा। जो मेल गैमेटोफाइट होगा उस पर स्पर्मेटेंजिया मिलेंगे और फीमेल गैमेटोफाइट होगा उस पर कार्पोगोनिया मिलेंगे। अगला जो थैलस है वो है कार्पोस्पोरोफाइट। ये एक डिप्लॉयड थैलस है। फर्टिलाइजेशन के बाद जायगोट बनेगा मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स में, तब जब जायगोट में डिवीजन होगा और वो माइटोटिक डिवीजन होगा और उसके बाद में एक डिप्लॉयड थैलस का फॉर्मेशन होगा, वो होगा कार्पोस्पोरोफाइट। कार्पोस्पोरोफाइट जो फीमेल गैमेटोफाइट के ऊपर ही मिलेगा, तो ये जो कार्पोस्पोरोफाइट थैलस है ये फीमेल गैमेटोफाइट के ऊपर ही डिपेंडेंट होता है, उस पर एक टाइप का पैरासाइट के फॉर्म में होता है। बेसिकली हम polysiphonia में समझते हैं कि टेट्रास्पोरोफाइट और जो गैमेटोफिटिक थैलस है, ये दोनों थैलस देखने में मॉर्फोलॉजिकली यानी बाहर से अगर हम दोनों को देखेंगे तो दोनों ही थैलस एक जैसे दिखाई देते हैं। सबसे पहले हम Asexual reproduction को देख लेते हैं। Asexual reproduction टेट्रास्पोरोफाइट पर मिलेगा। टेट्रास्पोरोफाइट में कुछ ऑर्गन डेवलप होंगे जिनको हम टेट्रास्पोरेंजिया कहेंगे। टेट्रास्पोरेंजिया से कुछ नॉन मोटाइल टेट्रास्पोर्स बनते हैं जो कि हैप्लॉइड होते हैं। क्योंकि ये Asexual reproduction है तो इससे हैप्लॉइड टेट्रास्पोर बनेंगे। ये हैप्लॉइड टेट्रास्पोर फाइनली जर्मिनेट करके गैमेटोफाइट बना लेंगे। क्योंकि ये हैप्लॉइड हैं तो इनके जर्मिनेशन के बाद में गैमेटोफाइट जनरेट होता है। तो टेट्रास्पोरेंजिया को हम समझ लेते हैं। टेट्रास्पोरेंजिया स्मॉल है, स्फेरिकल है, स्टॉक सेल होगी और वो डेवलप होगा पेरीसेंट्रल सेल से, जिसको हम टेट्रास्पोरेंजियल इनिशियल कहते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं टेट्रास्पोरेंजियल इनिशियल है जिससे कि डिवाइड होकर एक कवर सेल और एक स्पोरेंजियल मदर सेल बन रही है। स्पोरेंजियल मदर सेल फिर फर्दर डिवाइड करके स्पोरेंजियल सेल बनाती है और दूसरी स्टॉक सेल बनाती है।
स्टॉक सेल से स्टॉक का जनरेशन होगा और स्पोरेंजियल सेल जो है वो एनलार्ज कर जाएगी और उससे टेट्रास्पोरेंजियम जनरेट हो जाएगा। यहाँ पर हम देख लेते हैं इस स्ट्रक्चर को, तो यहाँ पर टेट्रास्पोरेंजियम है, ये स्टॉक है नीचे और ये नीचे एक स्टॉक सेल है। यहाँ पे स्टॉक्स दिख रहा है, ये स्टॉक सेल है और ये टेट्रास्पोरेंजियम है। यहाँ पर टेट्रास्पोर्स, ये आपको टेट्रास्पोर्स दिखाई दे रहे हैं। ये पूरा एक टेट्रास्पोरेंजियम है, इसमें बहुत सारे टेट्रास्पोर्स लगे हुए हैं। तो ये इस टाइप का हमारा टेट्रास्पोरेंजिया होता है। स्पोरेंजियम का डिप्लॉयड न्यूक्लियस होता है, उसमें मियोटिक डिवीज़न होगा यानी कि रिडक्शन डिवीज़न होगा। रिडक्शन डिवीज़न के बाद में चार हैप्लॉइड स्पोर्स बन जाएंगे। वो चारों हैप्लॉइड स्पोर्स टेट्राहेड्रली अरेंज होंगे, यानी कि एक दो तीन और चार एक इसके पीछे दिखाई देगा। ये थ्री डी स्ट्रक्चर में दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, बेसिकली जो दो स्पोर्स होंगे फोर में से वो मेल गैमेटोफाइट बनाएंगे और बाकी के दो जो होंगे वो फीमेल गैमेटोफाइट जनरेट करेंगे। अगला हम देखते हैं sexual reproduction. तो sexual reproduction के लिए हम सबसे पहले ले रहे हैं मेल गैमेटोफाइट। मेल गैमेटोफाइट जिसको हम स्पर्मेटेंजिया या एंथ्रीडिया भी कहेंगे। होता क्या है, मैंने पिछले video में आपको बताया था, जो शॉर्ट ब्रांचेस होती हैं उनको हम ट्राइकोब्लास्ट कहते हैं। तो कुछ फर्टाइल भी होती हैं, कुछ ब्रांचेस स्टेराइल भी होती हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि उससे मेल गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट होगा। दो से तीन जो सेल्स होंगी वो फर्टाइल ट्राइकोब्लास्ट की वो डिवाइड करेंगी डाइकोटमसली, यानी कि दो दो में डिवाइड करेंगी और उसके बाद में और ज़्यादा डिवाइड वो करती चली जाएंगी। उसमें जो यूनिएक्सियल फर्टाइल ट्राइकोब्लास्ट की जो सेल होगी, कुछ बेसल सेल को छोड़कर बाकी जो सेल्स हैं वो पेरिक्लाइनली डिवाइड करके पेरीसेंट्रल सेल्स बना लेंगी। ये जो पेरीसेंट्रल सेल्स होते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये फर्टाइल ट्राइकोब्लास्ट है। तो क्या होगा, पेरीसेंट्रल सेल उसमें डिवाइड होगी और उसके बाद में एक या दो स्पर्मेटेंजियल मदर सेल बना लेती हैं। स्पर्मेटेंजियल मदर सेल्स फिर उसके बाद में डिवाइड करेगी और उसके बाद बहुत सारी स्पर्मेटेंजिया जनरेट हो जाएंगी। और उसके बाद में जो ऐसे ही फर्दर डिवीज़न के बाद में बहुत सारी स्पर्मेटेंजिया का एक क्लस्टर बन जाएगा और वो कोन शेप का दिखाई देगा, जैसा कि आप यहाँ पर इस स्ट्रक्चर में देख सकते हैं। ये जो स्ट्रक्चर है आप देखें, ये कोन लाइक स्ट्रक्चर है और इसमें बहुत सारी स्पर्मेटेंजिया जनरेट हो गई हैं। इनकी जो सेल वॉल होगी, आउटर वॉल थिक होगी, मिडल होगी जेलेटिनस होगी और इनर जो लेयर होगी वो रिफ्रैक्टिव लेयर होगी। यूनिन्यूक्लिएट प्रोटोप्लास्ट होगा स्पर्मेटेंजियम का, उससे एक सिंगल स्पर्मेटियम का जनरेशन होगा। यहाँ पर आप डायग्राम में देख सकते हैं, मैं जूम कर लेता हूँ इसको, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये हमारी पेरिसेंट्रल सेल्स हैं और ये पेरिसेंट्रल सेल में डिवीज़न होने के बाद में यहाँ पर स्पर्मेटेंजियल मदर सेल का फॉर्मेशन हो रहा है। इस स्पर्मेटेंजियल मदर सेल से किसी से एक या किसी से दो, मैंने जैसे बताया था एक या दो स्पर्मेटेंजिया जनरेट होते हैं। ये बहुत सारे स्पर्मेटेंजिया इस तरीके से जनरेट होंगे और फाइनली एक इस टाइप से कोन लाइक स्ट्रक्चर बना लेंगे क्लस्टर ऑफ स्पर्मेटेंजिया का। तो यहाँ पर आपने देखा sexual reproduction में मेल गैमेटोफाइट में किस तरीके से स्पर्मेटेंजिया जनरेट हो रहा है और उससे स्पर्मेटियम बन रहे हैं। फीमेल गैमेटोफाइट को ही हम कार्पोगोनियम भी कहते हैं। कार्पोगोनियम भी ट्राइकोब्लास्ट पर ही फॉर्म होता है। इसमें एक फ्लास्क शेप कार्पोगोनियम डेवलप हो जाता है एपेक्स पर, जो कि दो से पाँच कार्पोगोनियम फिलामेंट्स का बना होता है। इसकी जो बेसल सेल होगी उससे एग सेल बनेगी और जो अपर सेल होगी वो इलोंगेटेड रहेगी और उससे ट्राइकोगाइन का फॉर्मेशन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो अपर सेल है ये ट्राइकोगाइन है और ये जो बेसल है ये सपोर्टिंग सेल्स बाकी हैं और यहाँ पर आप कार्पोगोनियम देख सकते हैं। यंग जो ट्राइकोब्लास्ट होगा वो यूनी एक्सियल होगा, लेकिन बाद में वो मल्टी एक्सियल हो जाता है। आगे हम देखते हैं कि फीमेल ट्राइकोब्लास्ट की जो सेल है उसमें एक पेरिक्लाइनल सेल सपोर्टिंग सेल की तरह फंक्शन करने लगती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सपोर्टिंग सेल है, इसमें डिवीज़न होगा और जिसके बाद में चार से पाँच कार्पोगोनियल फिलामेंट्स का फॉर्मेशन हो जाएगा। इसकी जो टर्मिनल सेल होगी वो फंक्शन करेगी कार्पोगोनियल मदर सेल की तरह और जिसमें फर्दर कार्पोगोनियम का फॉर्मेशन हो जाएगा। जो सपोर्टिंग सेल्स होंगी वो कट ऑफ कर जाएंगी बेसल साइड में और लेटरल साइड में। बेसल साइड में बेसल इनिशियल का फॉर्मेशन होगा जो कि स्टेराइल होगी और लेटरल साइड में भी लेटरल स्टेराइल इनिशियल का फॉर्मेशन होगा। फर्टिलाइजेशन के समय पर ये जो इनिशियल्स का फॉर्मेशन हो रहा है ये सभी इनिशियल स्टेराइल फिलामेंट्स का फॉर्मेशन करते हैं। फर्टिलाइजेशन के समय मेल गैमीट जिसको हम स्पर्मेटिया कह रहे हैं वो नॉन मोटाइल होंगे और वो नॉन मोटाइल गैमीट्स मूव करेंगे वाटर करंट के थ्रू, क्योंकि उनके पास में कोई पर्टिकुलर मूवमेंट का flagella वगैरह है नहीं, तो इसलिए वो वाटर करंट के थ्रू मूव करेंगे और मूव करने के बाद में वो कार्पोगोनियम के ट्राइकोगाइन पर पहुंच जाएंगे। ट्राइकोगाइन पर जब वो पहुंच जाएंगे तो ट्राइकोगाइन की वॉल जहां पर वो अटैच होंगे वहां पर डिसॉल्व कर जाएगी और डिसॉल्व करने के बाद में एक ओपनिंग वहां पर होगी। ओपनिंग से ही मेल गैमीट अंदर मूव कर जाएगा और अंदर मूव करने के बाद में मेल गैमीट एग न्यूक्लियस से फर्टिलाइज कर जाएगा और डिप्लॉयड जाइगोट का फॉर्मेशन हो जाएगा। ये डिप्लॉयड जाइगोट आगे फर्दर डेवलपमेंट के थ्रू कार्पोस्पोरोफाइट का डेवलपमेंट करेगा। यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जो रोडोफाइसी है वो सबसे एडवांस ग्रुप है algae का और उसमें कोई भी फ्लैजिलेटेड स्ट्रक्चर नहीं मिल रहा है। तो ये इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि रोडोफाइसी में फ्लैजिला मिलता है या नहीं मिलता है। आगे हम पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस में देखते हैं कि कैसे कार्पोगोनियम से ही कार्पोस्पोरोफाइट का डेवलपमेंट हो रहा है। कार्पोगोनियम में जहां पर बेसल स्टेराइल फिलामेंट्स दो से चार जो सेल्स थीं वो सभी बाद में जाकर न्यूट्रिटिव लेयर का फॉर्मेशन करेंगी और जो सपोर्टिंग सेल्स होंगी उससे ऑक्सिलरी सेल्स बनेगी जो कि कार्पोगोनियम के बेस की तरफ मिलेगी। तो आप देख सकते हैं ये सपोर्टिंग सेल है, ये बेसल साइड में मिल रही है, ये कार्पोगोनियल फिलामेंट है। तो सबसे पहले हम जाइगोट में देखते हैं, जाइगोट में डेवलपमेंट होगा जिससे दो सेल बनेंगी। एक जो सेल होगी वो कार्पोगोनियम में ही रहेगी और दूसरी पास कर जाएगी ऑक्सिलरी सेल्स की। जो ट्राइकोगाइन है उसमें श्रिवल हो जाएगा यानी कि वो ख़त्म हो जाएगा और कार्पोगोनियम फ्यूज कर जाएगा सपोर्टिंग सेल से और स्टेराइल फिलामेंट से। उसके बाद में एक लार्ज प्लेसेंटल सेल का फॉर्मेशन होगा। ऑक्सिलरी सेल का जो डिप्लॉयड न्यूक्लियस होगा उसमें माइटोटिक डिवीजन होगा जिससे बहुत सारे डिप्लॉयड न्यूक्लियस का फॉर्मेशन हो जाएगा। कहाँ पे डिप्लॉयड न्यूक्लियस का फॉर्मेशन हो रहा है? प्लेसेंटल सेल में। प्लेसेंटल सेल में ट्यूबुलर आउटग्रोथ मिलेगी और डिप्लॉयड न्यूक्लियस जो होंगे वो उस ट्यूबुलर आउटग्रोथ में मूव कर जाएंगे। और इसके बाद में क्या होगा, वो आउटग्रोथ जो होगी वो कट ऑफ कर जाएगी प्लेसेंटल सेल से और वो एक गोनिमोब्लास्ट इनिशियल की तरह फंक्शन करने लगेगा। जो ऑक्सिलरी सेल है उसमें डिवीज़न के बाद में बहुत सारे डिप्लॉयड न्यूक्लियस का फॉर्मेशन हो रहा है और वो कार्पोगाइन में मूव कर जाएंगे, जिसको हम कार्पोगाइन कार्पोगोनियम, जिससे कि फाइनली प्लेसेंटल सेल का फॉर्मेशन हो रहा था। तो जब यहाँ पर मूव कर जाएंगे उसके बाद में इससे उसका कट ऑफ हो जाएगा। कट ऑफ होने के बाद में वो एक गोनिमोब्लास्ट इनिशियल की तरह फंक्शन करने लगेगा। गोनिमोब्लास्ट इनिशियल से ही आगे कार्पोस्पोरोफाइट का डेवलपमेंट होगा, जिसको हम यहाँ पे समझते हैं गोनिमोब्लास्ट इनिशियल वो फर्दर डिवाइड कर जाएगा और स्मॉल गोनिमोब्लास्ट फिलामेंट्स का फॉर्मेशन होगा। जो टर्मिनल सेल होंगी इन फिलामेंट्स की वो डेवलप कर जाएंगी कार्पोस्पोरेंजियम में, जिसमें कि डिप्लॉयड कार्पोस्पोर्स का फॉर्मेशन होगा।
तो गोनिमोब्लास्ट जो फिलामेंट्स होंगे कार्पोस्पोरेंजिया के साथ में एनक्लोज कर जाएंगे और उसके बाद में एक वेजिटेटिव फिलामेंट्स की शीथ बन जाएगी और एक अर्न शेप बॉडी बना लेंगे। अर्न शेप बॉडी यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिसको हम कह रहे हैं कार्पोस्पोरोफाइट या सिस्टोकार्प। शीथ जो डेवलप होगी उसके चारों तरफ उसको हम पेरिकार्प कहेंगे। कार्पोस्पोरोफाइट के अंदर कार्पोस्पोर्स जनरेट होंगे और वो एक टर्मिनल पोर जिसको हम ओस्टियोल कह रहे हैं उसके थ्रू बाहर निकलेंगे। यहाँ से जब कार्पोस्पोर्स निकलेंगे तो वो जर्मिनेट करेंगे और जर्मिनेट के बाद में टेट्रास्पोरोफाइट का डेवलपमेंट कर लेते हैं। ये टेट्रास्पोरोफाइट जो होगा गैमेटोफिटिक थैलस की तरह ही देखने में होगा। तो यहाँ पर हम समझते हैं कि इसकी लाइफ साइकिल में तीन टाइप के थैलस मिलते हैं। सबसे पहला है टेट्रास्पोरोफाइट जो कि एक एसेक्सुअल थैलस है, और उसके बाद में यहाँ से मेल थैलस और फीमेल थैलस, दो गैमेटोफिटिक थैलस का फॉर्मेशन होगा और इन गैमेटोफिटिक थैलस के बाद में फर्दर जाइगोट बनेगा और जाइगोट से कार्पोस्पोरोफाइट थैलस का डेवलपमेंट होगा। कार्पोस्पोरोफाइट से कार्पोस्पोर्स बनेंगे और कार्पोस्पोर्स से फिर टेट्रास्पोरोफाइट बनेगा। तो ये बेसिक लाइफ साइकिल है। यहाँ पे मैंने बहुत शॉर्ट में आपको लाइफ साइकिल भी बता दिया, लेकिन इस video के नेक्स्ट पार्ट में हम लाइफ साइकिल को डिटेल में समझेंगे। अगर आपने इससे पहले वाला video नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने दिया हुआ है, आप लिंक पर जाके उस video को देख सकते हैं। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे ही video आपको आगे भी मिलते रहें। Thank you, thanks for watching.